Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, मैंने कल आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था जिसमें बताया था कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के according all India quota counselling के लिए फोर राउंड MCC द्वारा कंडक्ट करवाए जाएंगे। अभी इसके बारे में MCC ने भी अपने वेबसाइट पर एक नोटिस जारी कर दिया है जिसमें यह लिखा है कि all india quota के second राउंड के बाद कोई भी seat स्टेट को ट्रांसफर नहीं होगी। ऑल इंडिया की सभी सीट्स पर MCC द्वारा फोर राउंड्स कंडक्ट करवाकर फिल की जाएंगी। इसके लिए MCC द्वारा first round, second round, mop up round, stray vacancy round conduct करवाया जाएगा। पहले ऐसा होता था कि ऑल इंडिया 15% seat पर MCC द्वारा फर्स्ट और second राउंड कंडक्ट करवाने के बाद second राउंड के बाद जो भी सीटें वैकेंट रहती थी वो स्टेट को ट्रांसफर कर दी जाती थी और स्टेट अपने 85% seat के साथ इन सीटों को ऐड करके state quota की mbbs, bds की सीटें फिल करता था। अभी सिर्फ स्टेट 85% state quota की seat ही फिल कर पाएगा। अब अहम बात यह है कि all india quota की stray vacancy round MCC द्वारा कंडक्ट किया जाएगा। बाकी जो एम्स, जिपमर और सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं, बीएचयू, एएमयू, डीयू, इसके अलावा जो ईएसआईसी रोहिणी है, तो इन और डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं, तो इनका stray vacancy round concerned institute द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। मतलब यह है कि एम्स की जो mop up राउंड के बाद सीटें वैकेंट रहेंगी उन पर stray vacancy round AIIMS conduct करवाएगा और बीएचयू की अगर वैकेंट रहेंगी तो बीएचयू कराएगा, डीयू की वैकेंट रहेंगी तो इसमें डीयू द्वारा कंडक्ट करवाई जाएगी। तो ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी की अपने अपने कंसर्न्ड इंस्टीट्यूट द्वारा करवाई जाएगी और डीम्ड भी की भी अपने कंसर्न्ड इंस्टीट्यूट द्वारा स्ट्रे वैकेंसी कंडक्ट करवाया जाएगा और ऑल इंडिया के लिए MCC द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। तो इसमें अगर stray vacancy round अगर stray vacancy round AIIMS का पहले कंडक्ट हो जाता है ऑल इंडिया से, तो ऑल इंडिया की कट ऑफ फिर डाउन जाएगी। तो ये थोड़ा सा फर्क पड़ेगा इसमें कि कौन सा पहले कंडक्ट करवाता है, एम्स का स्ट्रे वैकेंसी राउंड पहले कंडक्ट होता है या फिर ऑल इंडिया का स्ट्रे वैकेंसी राउंड पहले कंडक्ट होता है। तो इनमें जरूर ये इफेक्ट पड़ेगा कट ऑफ पर, क्योंकि जो एम्स है वो जो MCC द्वारा government seat पर करवाई जाने वाली counseling का वन फोर्थ seat शेयर करता है। तो इससे काफी ज्यादा इफेक्ट पड़ेगा कि कौन से की स्ट्रे वैकेंसी राउंड पहले कंडक्ट होता है। तो ये आपको समय के साथ साथ देखना है। इस बार की counseling आपको बड़े ही ध्यान से करवाना है। आपको एक counseling के साथ साथ इंस्टेंट डिसीजन लेना है कि आपको अभी admission state quota में लेना है या all india quota में लेना है, कब आपको state quota में admission लेना है, कब all india quota में admission लेना है। इसके बाद में इस डिसीजन से फोर राउंड ऑल इंडिया के होने से कट ऑफ पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, ये मैंने कल के वीडियो में भी बताया था।
कि जो हाई कट ऑफ वाले स्टेट हैं उनको फायदा होगा और जो लो कट ऑफ वाले स्टेट्स हैं उनको नुकसान होगा। और इसमें जो सबसे ज़्यादा फायदा होने वाला है वो राजस्थान स्टेट के कैंडिडेट्स को फायदा होने वाला है इसमें। और जो सबसे ज़्यादा नुकसान होने वाला है वो नुकसान महाराष्ट्र स्टेट के कैंडिडेट को होने वाला है। और राजस्थान के साथ साथ केरल, बिहार, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, इन स्टेट को भी थोड़ा सा फायदा होगा। इसके अलावा जो नुकसान होगा वो मैं बता चुका हूँ, सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र स्टेट को होगा, वेस्ट बंगाल को होगा, उत्तराखंड को होगा, इसके बाद कर्नाटका को होगा। और जो लो कट ऑफ वाले स्टेट्स हैं उनको तो नुकसान होगा ही होगा, क्योंकि इनमें all india quota की सीटें second राउंड के बाद रिवर्ट होगी जाएंगी नहीं, तो स्टूडेंट को इसमें थोड़ा सा लॉस होगा। तो ये एक जानकारी थी इसके बारे में मोटी मोटी सी। बाकी समय के साथ आपको जानकारी हमारे चैनल पे मिलती रहेगी। मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।